दोस्त हाल ही में दिपावली का त्योहार बीता, उसी की एक छोटी सी घटना आपके साथ सेर करना चाहता हूँ, एक लड़का जो अपने घर से दूर किसी साहर में जाकर सरकारी नवकरी की तैयारी कर रहा, उस लड़के को दिवाली के इस पर्व पर उसकी मा ने फोन कर बोला बेटा तु कब आ रहा है, तो दोस्त आपको पता है उस स्टूडेंट ने अपनी मा से क्या कहा, मा मैं फिर इस दिवाली को घर नहीं आ पाऊंगा, मा आप दिवाली अच्छे से मनाईएगा, हम अगली दिवाली में जरूर आपके साथ होंगे मा, दोस्त एक एस्पिरेंट दिवाली पर घर आने से मना करना और उसका इस्ट्रेगल कितना कठिन होता है, वह एक स्टूडेंट ही जान सकता है, दोस्त शपने तो इनके भी होते हैं, दिवाली बोली जैसे त्योहार को अपने घर, अपने परिवार के साथ मनाने का, लेकिन एक स्टूडेंट का बिना जौब कोई सेलिब्रेशन अच्छा ही नहीं लगता, दोस्त या इस्टूडेंट दिवाली के दिन खुद को एक कमरे में बंद कर अपने सपने को पाने के लिए लड़ते रहते हैं, दोस्त दिवाली की रात जब सब पढ़ा के दगा का जस्न मना रहे होते हैं, इस रात ये स्टूडेंट अपने सपनों के बारे में सोचते रहते हैं, लेकिन दोस्त ये स्टूडेंट भी क्या कर सकते हैं, उनके हाथ में तो केवल मेहनत करना ही होता है, दोस्त अपने मेहनत को जारी रखना एक दिन जरूर आप काम्याब होगे